प्रदेश के पूर मुख्यमंदरी हरी श्रावत मतिकांकिता भंडारी के परीचनों से मुलकात करने पहुँचे जहां हरी श्रावत ने परीचनों से मुलकात कर दुख व्यक्त किया साथ ही आरोपियों को कड़ी से कड़ी सजा दिलवाने और परीजनों को न्याय दिलवाने की बात कही वहीं ग्रामिडोंने पूर वर सीयम को ग्यापन देते हुए मतिकांकिता के नाम से सड़क और किसी स्कूल का नाम रखनी की मांग की महीं आर्थिक सहायता की रूप में एक करोड की धनराशी और सरकारी नौकरी की भी मांग की गई आपको बता दे कि C.M. के बयान चारी क्या था जहां उन्होंने बयान देती हुए कहा था कि आखिर कौन वो सफीद पोश था जिसके लिए अंकिता पर दपाव बनाया जा रहा था उसके भी प्रमुकता से जाच होनी चाहिए साथी आशंका जताई की ये घटना बड़े बड़े सपेद पोशों से जुड़ी है वन्हा रातो रात आनन पानन में उस रिस्टॉर्ट को तोड़कर साक्षे मिटाने का काम नहीं किया जाता वहीं अंकिता के पिता वीरेंडर भंडारी ने कहा है कि वीरांगना अंकिता के नाम से स्कूल और उनकी सड़क का नाम रखा जाए साथी पास्ट्रेक कूट में मामली को चला कर अपराधियों पर कड़ी कारवाई करते हुए पासी की सजा दी जाए कि वह कैसे पूरा उत्राखन पूरा देश पूरी मानवत ता इज बात की मांग कर रही है कि रसूप दार बैक्ति का वेटा जो है जिसने हमारी संस्कृत ही को अमधि यह ईस या देव भूमी की संस्कृत ही को कलंकित करने का और प्रयाश किया एक बहदर वेटी जिसने उसकी हवस का और उसके वियाईपी जिस गेस्टूं का उसको एसकॉर्ड करने के लिए अंकिता से कह रहा था उनकी हवस के सामने जुकने से इंकार कर दिया उसकी हत्या कर दिती तो उनको धन दिया जाए मुक्त हां मैं चाहता हूं जो तीन होटल मैनेजर कुल्पित आर्या और सौरव भासकर मैनेजर अनकीत इनको फास्टे एंदर इनको तुरंत कारवेधी की जाए और कुल्पित आर्या के पिता विनोद आर्या को सरकाल तुरंत आइस किया जाए